एक समय की बात है, एक अफ्रीकी सवाना के गहरे जंगल में एक शानदार शेर और एक बुद्धिमान हाथी रहते थे। शेर का नाम सिम्बा था और हाथी का नाम कुंबा। सिम्बा को उसकी शक्ति और साहस के लिए जाना जाता था, जबकि कुंबा को उसकी बुद्धिमत्ता और दयालुता का सम्मान मिलता था। एक दिन सवाना पर अचानक बड़ा सूखा पड़ गया। सभी जानवर पानी और भोजन की तलाश में बेहाल थे। सिम्बा अपने शक्तिशाली गर्जन के साथ अन्य प्रेतकों को भोजन की तलाश में अग्रसर किया, जबकि कुंबा जंगल के गहराई में एक छिपा हुआ पानी का स्रोत खोजने की योजना बनाता रहा। दिन बीतते गए और सूखा बढ़ता गया, लेकिन सिम्बा और कुंबा ने साथ मिलकर उन्हें परास्त किया। सिम्बा ने शक्तिवान प्रेतों को अधिक बलवान जानवरों की रक्षा करने में मदद की, जबकि कुंबा ने हर्बिवोर को गहरे जंगल में छिपा पानी स्रोत तक पहुंचाया। इससे सभी के पास जीवन बच गया। उनका सहयोग ने सवाना में शांति और समृद्धि लाई। जानवर सिम्बा और कुंबा के नेतृत्व में इस पर प्रेरित हो गए कि अपने विभिन्नताओं के बावजूद मिलकर काम करने का महत्व सीखें। उस दिन से शेर और हाथी अलग नहीं हो सके और सवाना को सिखाया कि शक्ति और बुद्धिमत्ता जब मिल जाते हैं तो किसी भी चुनौती का सामना किया जा सकता है।